स्वागत है आपका सेल्प स्टेडी किलासेश विस्मिज जैन यूटूब चैनल में तो सात्यों वीडियो इस्टार्ड हो चुका है लाइक कर दें एक बार और अपने मित्रों तक सेयर जरू कर दें है ना और सेल्प स्टेडी किलासेश एप अगर आपने डाउनलोड नहीं कि सब्ता है मैं दो दिन सेल्प स्टेडी किलासेश एप पर एस सीरेज होती है तो हमारे जितने भी साती हैं सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरू करेंगे और अपने मित्रों तक एक बार सेयर जरू कर देंगे और एस सीरेज से सभी लोग जुड़ें और आज हम कुछ महत्पूर्ण डाउट्स वाले प्रस्टों को लेकर किया हैं अब लोग पढ़ लेना दोस्तों है ना और ये नेचोर किलास स्टार्ड हो चुकिये दोस्तों 21 जून से यानि कि दो सेशन इसके हो चुके हैं अब आंगे की क्लास और नरंतर चलती है दोस्तों तो जिस में जिस्भी साथियों को इसमें कॉर्स में अड़ लेना है वो अराम से ले सकते हैं और दोस्तों ये चतुर्थ बैच स्टार्ड होने वाला है एक जुलाई से तो इस बैच में जिसको भी अड़ीसर लेना है वो लेकर कि अपना अध्यान बहुत अच्छे से कर सकते हैं अभी भी बहुत टाइम है अराम से कर सकते हो लाइब क्लास रहेंगी विश्टरेत अध्यान टेस्ट ट्रेक डाउट सेसन बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलने बाली हैं ठीक है चलि और वसी के रचनाकार कौन है जल्दी से बताइए यहाँ पर चार बिकल्प है अब इस प्रिकार से अगर कॉस्चन आप से पूछा जाएगा तो आप क्या करोगे बताइए और वसी के रचनाकार कौन है देखते हैं कौन-कौन क्या बता रहा है कौन-कौन किलियर करके चल र वीडियो को एक बार लाइक जरू करना है और वसी की रचना कार कौन है और बहुत सारे लोगों को पता है कि सर और वसी की अगर बात होगी तो और वसी एक रचना किसकी है और वसी एक रचना 1909 की जो है वो जै संकर परसाथ की है और वसी एक रचना दोस्तों जै संकर परसाथ की है और और वसी एक रचना दिनकर की है अगर ऐसा question आता है तो question क्या हो जाता है गलत हो जाता है क्योंकि और वसी नाम से रचना एक जैसंकर प्रसाद की भी है और वसी नाम से एक रचना दिनकर जी की भी है ठीक है तो आपको याद करना है अगर आप से पूछा जाए कि और इन दोनों मैंसे एक विकल्प में आपको मिलेगा या तो जैसंकर प्रसाद मिलेगा या फिर दिनकर जी मिलेगा ठीक है तो यह चीज आपको समझ में आ गई यानि की और बसी की रचनाकार यह दोनों है यह दोनों है जैसंकर प्रसाद और दिनकर ठीक है जैसंकर प्रसाद का जन्म कब हुआ था दोसто? 1889 को और दिंकर जी का जन्म हुआ था कब? 1908 में. ठीक है. ये आपको याद रखते हैं आ, दिंकर जी की जो और्वसी रचना है दोस्तों, और्वसी रचना है, ये और्वसी रचना के लिए क्ला था? ग्यानपीट प्रुसकार मिला था कब मिला था कमेंट में आपको लिखना है जबकि जैसंकर प्रसाद की जो औरवसी रचना है ये दोस्तों चम्पू काब बे कहलाती है ठीक है बहुत बढ़िया है ना तो अब आपको बताना की उर्वसी के लिए ग्यानपीट प्रुसकार कब मिला था फटाक से आपको चैन करना है अब यहाँ पर दोस्तों हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता है बताईए कौन-कौन बता रहा है यहाँ भी confusion वाला system होता है हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता है यहाँ पर उत्तर तो आपका एक ही है लेकिन कौन-कौन confuse होते पहली भी मैंने वीडियो आपको दिया है लेकिन आद बहुत अच्छे से अपन पढ़ रहे हैं अच्छे से आपको समझ में भी आएगा बताएं हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता है बिल्कूर लाइप क्लास है आज की अनिल कुमार जी हिंदी का पाड़नी किसे कहा जाता है कामता परसाद गुरू को कहा जाता है कि सोरी दास बाचपेई श्यम्भू या फिर दिनकर को कहा जाता है और अच्छा question आया है सभी लोगों ने उत्तर बता दिया है कि sir हिंदी का पढ़नी जो कहा जाता है कि सोरी दास बाचपई को यानि कि यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा बिकल्प नम्मर V है ना लेकिन अगर यहां पर आपसे पूछा जाता कि हिंदी ब्याकरण अगर यहां पर ब्याकरण लगाया जाता ऐसा ब्याकरण लगा दिया जाता तब आपका उत्तर चेंज हो जाता और उत्तर हो जाता क्या कामता प्रसाद गुरू तो हिंदी ब्याकरण का पाढ़नी कामता प्रसाद गुरू और हिंदी का पार्णी के सोरी दास बाच पेई हिंदी का पार्णी के सोरी दास बाच पेई हिंदी ब्याकन का पार्णी दोस्तों कामता प्रसाद गुरू बहुत बढ़िया अंगला कोस्चन यहां पर आते हैं दोस्तों अंगला कोस्चन है प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया पूरे डाउट्स वाले कोस्चन है आज के इस वीडियो में पूरे डाउट्स वाले हैं है ना आपके लिए प्रियोग बाद सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था अब देखो यहाँ पर डाउट से और कौन-कौन ऐसे साती है जो सही उत्तर बता रहे है प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया है और बहुत सारे लोगों ने उत्तर बता दिया है कि सर के सोरी जो नंद दुलारे बाशपई हैं इन्होंने प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया है यह को बहुत सारे लोगों ने अग्गे बता दिया अग्गे ने नहीं किया भाईया किस ने किया नंद दुलारे बाशपई ने किया प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया नंद दुलारे बाशपई ने जबकि प्रियोग बाद के प्रवर्तक अगर आपसे पूछा जाता कि प्रियोग बाद के प्रवर्तक कौन है तब आपको उत्तर लगाना था अग्ये लेकिन इस प्रस्ण का उत्तर आपका नंद दुलारी बाच पर यह है ठीक है बहुत बढ़िया तो यह डाउट से भी आपका केडियर हो गया कि प्रियोग बास सब्द का सबसे पहले प्रियोग नंद दुलारी बाच पर नहीं किया और प्रियोग बास सबसे पहले प्रियोग बास के जो प्रवर्तक हैं वो कौन है अग्ये हैं ठीक है बहुत बढ़िया नेक्स्ट कॉस्चन एक राष्टी आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है लो कॉस्चन भी बहुत अच्छा है लेकिन डाउट से इसमें कॉस्चन वे गोपाल सरण से हैं देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर बता रहा है एक राष्टी आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है और बहुत सारे लोग इस प्रस्ट में कन्फ्यूज हुए लेकिन आपको पता है बहुत सारे लोगों ने ए लगा दिया है ना ए लगा दिया बहुत बढ़िया है ना यह है कन्फ्यूजन बाला सिस्टम इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों है ना यह आपका देखो यहां पर एक भारतिय एक भारतिय आत्मा के आत्मा कहा जाता है दोस्तों माखलाल चत्रुबेदी को जबकि एक भारतिय अगर यहां पर होता एक भारतिय ए एक भारती आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है तब आप लगाते माखलाल चत्रुवेदी लेकिन यहाँ पर क्या है एक राष्टी आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है तब आपका उत्तर हो जाएगा राजा राम सुकल लगा दिया ना बहुत सारे लोगों ने ए नमबर है न हो जाएगा ठीक है इस प्रशन का उत्तर किलियर बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन देखो अप ब्रहंस का भावभूती किसे कहा जाता है अब इतना अच्छा कॉस्चन है आपके लिए किसे कहा जाता है सबी लोग एक बार वीडियो कहा जाता है इतना अच्छा कॉस्चन है और इतना अच्छा कॉस्चन क्या हो रहा है यहां पर आपको याद करना है ठीक है जल्दी से सभी लोग बताएंगे एक अप ब्रहंस का भावभूती किसे कहा जाता है इतना अच्छा कॉस्चन और सभी लोगों ने बताया है क्या बता रहे है उत्तर आप लोग अपर भरंस का भावबूती किसे कहा जाता है और उत्तर है दोस्तों पुस्पदंत को कहा जाता क्या या पर सुयंभू को कहा जाता किसे कहा जाता किसे कहा जाता है पुस्पदंत को जबकि अपर भरंस का कालीदास किसे कहा जाता है एक क्वेश्चन आता है अपर भरंस का कालीदास किसे कहा जाता है और एक क्वेश्चन आता है अपर भरंस का भावबूती किसे कहा जाता है तो आपने बताया कि सर अप ब्रहंस का भाववूती कहा जाता है पुस्पदंत को क्योंकि डाक्टर भयानी ने पुस्पदंत को अप ब्रहंस का भाववूती कहा है ना आपको पता होगा ठीक है तो इसको आपको याद रखे ना दोस्तो और अप ब्रहंस का काली दास कहा जात पुस्प की भभूती लगाओ ठीक है next question आपका स्क्रीन पे कबीर की भासा को साधुक्डी किसने कहा बताइए कि कबीर की भासा को साधुक्डी किसने कहा इतना अच्छा question आपके लिए वीडियो को सभी लोग लाइक जरू करते जाना और डाउट्स बाला अपना जो सहसन हैं इन प्रश्णों को कभी गलत करके नहीं आना क्योंकि मैंने कई बार आपको पढ़ाया है और कई बार पढ़ाने के बाद बताया भी है कि इन कोस्चनों को अच्छे से रखो परमानेंट रखो कबीर की भासा को साधुकडी किस ने कहा कबीर की भासा को साधुकडी किस ने कहा राम चंदर सुक्ल ने स्याम सुंदर दास ने राम कुमार बर्मा ने या फिर राम बिलास सर्मा ने और यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर जो आपने बताया है कि सर साधुक्डी कहा है किसने राम चंदर सुक्ल ने कबीर की भासा को साधुक्डी कहा है राम चंदर सुक्ल ने जब कि दोस्तों आपको पता है कि कबीर की भासा को पंच मेल खिचडी किस ने कहा पंच मेल खिचडी किस ने कहा कॉस्चन डाउट से डाउट से बाला कॉस्चन है ना कबीर की भासा को पंच मेल खिचडी स्याम सुंदर दास ने कहा बोले सरह हमने पढ़ा तो बहुत लेक रचने का उत्तर आपका एक नमर होगा आ नमर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया अंगला कोश्चन देखो अर्दनारी सुर के रचना कार कौन है अर्दनारी सुर एक रचना है दोस्तों अब अर्दनारी सुर एक किसकी रचना है अर्दनारी सुर के रचनाकार कौन है अर्धनारी सुर के रचनाकार कौन है ये उत्तर आपको बताना है जल्दी से बताएं अर्धनारी सुर के रचनाकार कौन है शबी लोग बताएंगे और अर्धनारी सुर इसकी जो रचनाकार हैं दोस्तों है ना ये आपको पता होनी चाहिए कि सर ये जो निबंद है ये निबंद किसका है ये निबंद है दिनकर का जबकि दोस्तों उपन्यास उपन्यास किसका है ये उपन्यास बिश्नु प्रभाकर का है ठीक है इसमें अगर उपन्यास पूछा जाता कि अर्धनारी सुर उपन्यास किसका है तब आप बिश्नु प्र डोनों की रचना है दोस्तों अर्धनारी सुर्व है ना अब आपको केलिएर हो गया कि अर्धनारी सुर्व निबंद है देनकर जी का और उपन्यास है विश्णु प्रभाकर जी का ठीक है बहुत बढ़िया है ना आगे कोश्चन देखते हैं अंगला क्वश्चन है अपर ति त्रसंकु किसकी रचना है दोस्तों बताईए चार विकल्भ हैं त्रसंकु के रचनाकार आपको चैन जरना करना अग्ये ब्रज मोहन सें मननू भंडारी या फिर प्रेम चंद है गलत नहीं होने चीए ऐसे कॉस्टें त्रसंकु कि रचनाकार कौन है किसकी त्रशंकू, एक किसकी रचना माने जाती है, सबी लोग लाइक जरू कर देना, जिन भी साथियों को कूर्स में अडवीसन जरू लेना साथी हो, सेल्फ स्टेडी किलासे से आपको जरू डाउनलोट कर लेना और यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने बता दिया इसर जो त्रिसंकू है यह रचना आपको याद रखना है बहुत बढ़िया चीज है दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत अच्छा डाउट से है ना यहाँ पर याद रख्टे ना कि यह जो मन्नु भंडारी का है यह कहानी संग रहे है यह क्या है कहानी संग रहे ब्रेज मोहन का यह क्या है दोस्तों नाटक है ब्रेज मोहन का नाटक है और त्रसंकु आपको अग्गे की पताई है अग्गे की दोस्तों ये क्या है निबंद है अग्गे का त्रसंकु क्या है निबंद है अब देखो आप से इस प्रकार से question पूछा गया था कि त्रसंकु के रचना कार कौन है तब आपको ये त्रसंकु तीनों कभियों की रचना हैं अग्गे की भी रचना त्रसंकु है ब्रेज मोहन की भी रचना त्रसंकु है मन्नु भंडारी की भी रचना त्रसंकु है लेकिन आपको पता होगा कि अग्गे का ये क्या है निबंद ठीक है ब्रेज मोहन सें का ये क्या है दोस्तों नाटक ठीक ह और यहाँ पर देखो यहाँ पर मन्नु भंडारी किया है दोस्तों कहानी संग रहे है तो यह आपको याद रख रहे हैं त्रिसंकू के रिचनाकार कौन है त्रिसंकू निबंद किसका है त्रिसंकू नाटक किसका है और त्रिसंकू कहानी किसकी है ठीक है बहुत बढ़िया जाता है तो किसे माना जाता है देखो इतना अच्छा क्वेस्टन है बताईए हंदी का एतिहासे को पन्यासकार किसे माना जाता है हंदी का कि सोरी जलल गोस्वामी को इल लज्जारा महत्या फिर प्रेम हो जाएगा अच्छा question है सात्यों हिंदी के एतिहासे को पन्यासकार में आपको ये देखना है दोस्तों कि हिंदी के एतिहासे को पन्यासकार के सोरी लाल गोस्वमी है जबकि ब्रंदा बन लाल बर्मा को एतिहासे कहानियों की परंपरा का जनक माना जाता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक चीज आपको याद रखना है कि यहाँ पर तो आपको पता है एतिहासे को पन्यासकार के सोरी लाल गोश्वामी तो है लेकिन एतिहासे को पन्यासकार ब्रंदावन लाल बर्मा भी है लेकिन एतिहासे को पन्यासके जनक माने जाते के सोरी लाल गोश्वामी है न और एतिहासे कहानी के जनक मान जाते हैं कौन ब्रंदावनलाल बर्मा ब्रंदावनलाल बर्मा तो एक चीज आपको याद रख लेना है यहां से याद रख लेना यह दोनों है दोस्तो ब्रंदावनलाल बर्मा भी एतिहासे को पन्यासकार है किसोरिलाल गोस्वामी भी है लेकि कोश्चन आपको याद रखना है कठिन काब का प्रेथ किसे कहा जाता है कठिन काब का प्रेथ किसे कहा जाता है बताइए अग्गे को केसव दास को तुल्शी दास को या फिर हर्योद को किसे कहा जाता है कठिन काब का प्रेथ सबी लोग बताएंगे अगिला कॉश्चन है आपका कटिन काब का प्रेत किस से कहा जाता है और बढ़िया कोश्चन आया यहां पर काब्ब आपसे पूछा गया कि कठिन काब्ब का प्रेत किसे कहा जाता है और बहुत सारे लोगों ने बिलकुल शही आंसर बताया है कि सर कठिन काब्ब का प्रेत जो कहा जाता है वो कहा जाता है केस अधास को यानि कि आपका जो B number है वो बिलकुल सही है और कठिन गद्द का प्रेथ किसे कहा जाता है तो कठिन गद्द का प्रेथ कहा जाता है अग्गे को अगर यहाँ पर गद्द होता दोस्तो तो आपका उत्तर हो जाता अग्गे लेकिन यहाँ पर क्या है काब तो उत्तर हो जाएग करना है एक बार वीडियो को लाइक करना है अपने मित्रों तक सेर जरू कर देना है कि सन्यासी किसकी रचना है सन्यासी किसकी रचना है यह आपको बताना है उत्तर आपका क्या हो जाएगा सन्यासी किसकी रचना है सन्यासी और आपका बिल्कुल शही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा सन्यासी की रचनाकार कौन है तो यहाँ पर आपको एक बार देख लेना है दोस्तों कि सन्यासी इनका उपन्यास है और इनका क्या है नाटक है है ना यहाँ पर देख लो एक बार कि इनका क्या है उपन्यास इनका दोस्तों उपन्यास है और इनका क्या है नाटक इनका क्या है नाटक ठीक है तो सन्यासी किसकी रचना आपसे पूचा गया तो आपको याद रख्टे ना किया तो आपके option में ईलाचंद जोसी मिलेगा आपको या लच्मी नारण मिस्र मिलेगा कि अगर आपसे उपन्यास पूचा जाएगा कि सन्यासी उपन्यास किसका है तो ईलाचंदर जोसी का सन्यासी उपन्यास है अगर आपसे पूचा जाएगा कि सन्यासी नाटक किसका है तो नाटक आपका लच्मी नारण मिस्र का नाटक है ठीक है लच्मी नारण मिस्र का ये सन् अंगले question क्यों बढ़ते हैं मुक्ति पत किसकी रचना है मुक्ति पत किसकी रचना है एसा question आपसे पूछ लिया गया तब आपको चैन करना है उत्तर आपका क्या हो जाएगा हाँ जो उसमें आकर लोग सन्यास ले लेते हैं बहुत बढ़िया सहलेज जी मुक्ति पत किसकी रचना है यह आपको बताना है मुक्ति पत किसकी रचना है अच्छा question है और आपका यहाँ पर बिलकुल सही यहाँ पर भी doubts बाला system है दोस्तों है ना यहाँ पर भी आपके लिए दिया गया है कि इनका दोस्तों क्या है ना टक है ना नका क्या है उपन्यास है ना और इनका क्या है उपन्यास ठीक है यहाँ पर याद रख्णे मुक्ति पत उदय संकर का क्या है नाटक मुक्ति पत इलाचंद्र जोसी का क्या है उपन्यास मुक्ति पत अभाय मौर का क्या है उपन्यास तो आपको याद रखना है यहां पर कि मुक्ति पत अभाय मौर का उपन्यास है इलाचंद्र जोसी दोस्तो उपन्यास है इलाचंद्र जोसी का भी उपन्यास है उदै संकर भट का भी क्या है नाटक है मुक्ति पत इनको अपन को याद रखना है ठीक है बहुत बढ़िया तो उदै संकर भट का ये नाटक है मुक्ति पत इले चन जोसी का उपन्यास है मुक्ति पत ठीक है और अभाय मौर का उपन्यास है मुक्ति पत ये मुक्ति पत आपको पंचबटी प्रसंग काब ये किसकी रचना है पता यह मेत्रीशन गुपति की कि निराला की भगबती चन बर्मा या धरम्बीर भारती की पंचबटी प्रसंग काब किसकी रचना है ये आपको बताना है शबी लोगों को बताने है पंच बटी पर संग काप बे किसकी रचना है और सभी लोगों ने बताया है देखो बहुत सारे लोग जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो ए लगा रहे हैं कि सर ये तो मेत्री शनगोपते हैं लेकिन इस भूल में मत रहना है ना मेरे भाईयों है ना यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा निराला क्या हो जाएगा निराला हो जाएगा यानि आपका बी नम्मर बिलकुल सही हो जाएगा बुलसर ये तो पक्का पता था कि, है ना, खा गए ना, डाउट्स, ये पंचबटी प्रसंग की रचनाकार कौन है, निराला, कौन है, निराला, यानि कि आपका बी नम्मर यहां पर पूरा बी नम्मर सही हो जाएगा, लेकिन केवल अगर पंचबटी पूछा जाता, केवल अ उत्तर हो जाता मैत्रीशन गुप्त है है ना इनकी रचना आपने पड़ी होगी मैत्रीशन गुप्त की भारत भारती सबी ने पड़ी ना भारत भारती 1912 की रचना पड़ी होगी ठीक है और दोस्तों ये पंचबटी इनका खंड का बमाना जाता है मैत्रीशन गुप्त का और यहाँ पर आपका उतर निराला बिलकुल सही हो जाएगा, नेक्स्ट कोश्चिन आपका यहाँ पर आता है, बाप सी किसकी रचना है, बताईए, अब ऐसे कोश्चिन आपके उसमें आते हैं, और आप लोग क्या होते हैं, बहुत डाउट्स में आ जाते हैं, अब बोलिसर ये गलत हो गया कैसे गलत हो गया जिन भी सातियों ने सेल्फ इस्टेडी किलासे से एप डाउनलोड नहीं किया वो एप जरूर डाउनलोड कर लीजिये दोस्तों आपको वो हर चीज बताई जाती है जहां पर आप डाउट्स हो खाते हैं जहां पर डाउट्स जाता है दोस्तों जहां पर आप गलत करके आते हैं है ना तो बापसी किसकी रचना है अभी तक आपने दोस्तों बापसी कहानी पड़ी थी कहानी पड़ी थी कौन कौन सी कहानी पड़ी थी कि सर बापसी कहानी तो किसकी है बापसी कहानी तो बोले सर उसा प्रियम बदा की ह आपने यह पढ़ा था भी तक लेकिन आज कुछ और नया पढ़ोगे आप और वो नया यह है दोस्तो की याद रखे ना ठीक है कि एक जो बापसी एक जो बापसी है दोस्तो एक बापसी एकांग की भी है और एकांग की किसकी है एकांग की है उदय संकर भटकी किसकी एकांग की है उदय संकर भटकी एकांग की भी है तो ये भी अपन को याद रखना बापसी किसकी रचना उसा प्रियंबदा की बापसी ए कांग की किसकी है एक कांग की एक कांग की तो दैसंकर भट की एक कांग की मानी जाती है आपको भूला नहीं है ऐसे कॉस्चन आपको कन्फ्यूज में हमेशा डालते हैं नेक्स्ट कॉस्चन है रस बेमर्स किसकी रचना है रस बेमर्स की रचनाकार कौन है दोस्तो डाक्तर रा डाउट्स बाले जो question आपको कराये जाते हैं यह बहुत ही important होते हैं और दोस्तों बताईए आपने हर exam में देखा होगा दो चार question डाउट्स बाले डाले जाते हैं जहां आप doubts हो चकमा खाओ और गलत करके आओ है ना रस्बे मर्स की रचनाकार कौन माने जाते हैं इसका उत्तर सभी लोगों ने बताया है क्या बताया है यहां पर देखो दोस्तों है ना रस्बे मर्स दोस्तों आपको याद रख लेना है यहां पर पूचा जाता है रस्बे मर्स और रस्बे मर्स की रचनाकार माने जाते डाक्तर राम मूर्ती तरपाटी कि अगर इस प्रकार से पूछा गया रस बे मर्स तो आपको लगाना ए नम्मर यानि कि दोस्तो राम मूर्तीतर पाठी लेकिन अगर आप से पूछा जाएगा रस सिद्धान्थ की रचनाकार कौन है तो रस सिद्धान्थ दोस्तो किसका है नगेंदर की रचना है लेकिन अगर आप से पूछा जाता है रस्मी मांसा की रचनाकार कौन है तो आप क्या लगा पूंचा जाता है कि रस्सित्द फिर्चनाकार आपको डाक्टर नगेंद्र लगाना है जो कि स्रेश्टा लू चकमाने जाती हैं दोस्तु ठीक है अंगला श्रिजबी शॉंसील होतने है ways वाला सबक्सिसक्राइन Г оॉइक सिर्फभी जाता है तो प्रेयोग वाला question स्वचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया आप पढ़ते हैं रोज लेकिन दोस्तों बहुत अच्छे से आपको देखना है कुछ doubts वाले प्रशनों को भी आपको पढ़ना है स्वचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया ये भ आप लोग रोज अटेंड करें अच्छे-च्छे कोस्चिनों का समाबेस किया जाता है है ना और दोस्तों सवचंदताबाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया तो बहुत सारे लोगों ने जिन्नोंने पढ़ा था उनने तो उत्तर सही बता दिया लेकिन जिन्नोंन इतना पढ़ा था बस कि सवचंदताबाद के प्रिबर्तक स्रीधर पाठक हैं उन्होंने कोस्चन को गलत कर दिया है है ना गलत कर दिया है और जिन्नोंने डी नमबर बताया उनका अंसर बिलकुल शही है आप याद रखना दोस्तों कि सवचंदताबाद सब्द का सबसे पह बाले हैं जैसे अगर आप से पूचा जाता है कि चाया बाद सब्डे का सबसे पहले प्रियोक किसने किया और चाया बाद के प्रवर्तक कौन है यह से कोस्चन आते हैं जब तो आपको डाउट में नहीं रहना है तो चंदाबाद सब्द का पूचा था इसलिए हमने उकुर धर पांडे लगाया और अगर प्रवर्तक पूछते तो हम स्री धर पाठक लगाते हैं ना किलियर बहुत बढ़िया अंगला क्वेश्चन देखते फूलों का गुच्छा के रचनाकार कौन है फूलों का गुच्छा बोले फूल नहीं फूलों का गुच्छा बताइए फूलो रहे हैं है ना जल्दी से आपको बताना है सभी लोग बताएंगे फूलों का गुच्छा की रचनाकार कौन है फूलों का गुच्छा की रचनाकार कौन है सभी लोग बताएं और उत्तर क्या हो जाएगा भारतेंदू रामचन सुकल या स्पाल या फिर पंत सभी लोगों को च तर हो जाएगा दोस्तो है ना फूलों का गुच्छा और एक रचना पूची जाती है फूलों का कुर्ता फूलों का कुर्ता ठीक है तो कुर्ता से भी आपको साउधान रहना है फूलों का कुर्ता या स्पाल की रचना है दोस्तो फूलों का कुर्ता जबकि फूलों का गुच फूलों का गुच्छा किसकी रचना है भारतेंदू की और फूलों का कुर्टा यासपाल की रचना है ठीक है याद रख देना भूलना नहीं है फूलों का कुर्टा यासपाल फूलों का गुच्छा भारतेंदू हरिस्चंद ठीक है बहुत बढ़िया है ना अब यहाँ पर आ प्रथम महा कभी, है ना, यह भी पूछा जाता है, आप ब्रहंस का प्रथम कभी, अब आपको यहां पर भी बताना है, देखो पूरे बिकल्फ है लाइन से, चंद बरदाई को आप मानेंगे, सरहपा को मानेंगे, देोसेन को मानेंगे, सुयंभू को मानेंगे, बताईए, का प्रतम कभी किसे मानेंगे ऐसे कॉस्चन आपके लिए डाउट्स में डालते हैं कि बोले सर जब किस रापका चार हिंदी की प्रतम रचना है तो सरहपा को हिंदी का प्रतम कभी क्यों माना जाता है कभी आपके मन में माइंड में कभी आया बिचार नहीं आया क्यों नहीं आ रखाय किसर हिंदी को प्रतम कभी सरहपा माना जाता है हिंदी का प्रतम कभी कौन माना जाता है और आपका उत्तर हो जाता है दोस्तो हिंदी का प्रतम कभी सरहपा अगर इस प्रकार से कोश्चन आता है कि हिंदी का प्रतम कभी कौन है तो आपको सरहपा ही लगाना है लेकिन अगर इस प्रकार से question आपका यहाँ पर बदल जाता है कि हिंडी का प्रतम महा कभी कौन है महा कभी कौन है तो महा कभी में आपको उत्तर लगाना चंद बर्दाई है ना, अगर आप से प्चा जाए कि राम कुमार बर्मा ने हिंडी का प्रतम कभी किसे माना है तब आपका उत्तर हो जाएगा स्वयंभू है ना और आपको पता है एक कॉस्चन और आपको बताना है कि हिंदी की पिर्थम रचना कौनसी मानी जाती है हिंदी की पिर्थम रचना कौनसी मानी जाती है जल्दी से आपको बताना ये तो सभी लोगों को दोस्तो डाउट्स लिखाता ठीक है ये भी आपको पता हो गया और आपको स्वयंभू भी आपको पता होगा कि राम कुमार बर्मा राम कुमार बर्मा ने स्वयंभू को हिंदी का प्रतम कभी माना है ये भी आपको याद रखना है अब आपको बताना हिंदी की प्रतम रचना कौन सी है जल्दी स जैसंकर पिरसाद या पिर स्री निवास दास योगधार एक इसकी रचना है अब यहाँ पर कन्फ्यूज नहीं होना नहीं तो सीधा सीधा बोल दो कि सर गलत बता रहे जैसे अभी एक भाई ने बोला था काई के लिए स्वचंदता बाद के लिए किसने बोला था रंजीत कौन है उसने बोला सरकाहे को गलत बता रहे है ना समझतो लो भाईया स्वचंदता बाद को है ना आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर अगर स्वचंदता बाद लिखा है और यहाँ पर छाया बाद लिखा है कि छाया बाद हो या स्वचंदता बाद हो दोनों सब्द का सबसे पहले प्रियोग करने बाले जो थे वो मोकुडधर पांडे थे अगर आपसे कभी पूछा जाए कि स्वछंदता बाद सब्द का सब्से पहले प्रियोग किस ने किया आपका उत्तर हो जाएगा मोकुडधर पांडे अब इसमें कौन सा डाउड से इसको याद रख लेना अब पूछा जाएगा कि प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया नंद दुलारी बाचपे इने प्रियोग बाद के प्रिवर्तक कौन है तो अग्ये हैं ऐसा जरूरी नहीं कि किसी ने अगर प्रितम सबसे पहले सब्द का प्रियोग किया तो बही उसे उसका प्रिबर्तक होगा ऐसा कुछ भी जवूरी नहीं है याद रखना योगधार की रिचनाकार कौन है तो बहुत सारे लोग यहां भी तो योगधारा की रिचनाकार कौन है शोहनलाल दोवेदी और योगधारा की रिचनाकार कौन है तो नागरजन इनको आपको याद करना है ठीक है ऐसा आता है हमेशा अब यहां पर आ जाते हैं ठीक है तो यहां पर आपको बताना है कि समय देवता की रिचनाकार कौन है समाई देवता के रचनाकार कौन है जल्दी से बताईए समाई देवता के रचनाकार कौन है माखलाज चत्रवेदी हैना नरेश महता, पंत या पर निराला समाई देवता आपको बताना है एक साहित देवता भी होता है दोस्तो अब इस question में भी आपको बता है इस question में भी कई doubts है मैं बता रहा हूँ उन प्रशनों को लेकर के मैं आया हूँ है ना जो प्रशना आपके लिए हमेशा confuse करते हैं और आप हमें ही गलत ठहरा देते हैं है ना कि सर आपको नहीं पता आप गलत काहे को बता रहे हैं और बसी और बसी रचना के लिए मैंने बताया कि जैसंकर पिरसाद की है जबकि उसमें option में दिन कर नहीं था और इसर काहे को गलत बता रहे हो ये तो रचना दिन कर की है फिर मैंने बताया समय देउता के रचना कार कौन है है ना और साहत देवता की रचना कार कौन है तो यहाँ पर आपको याद करना है कि समय देवता यह जो रचना है दोस्तों यह नरेश महता की है जबकि साहत देवता अगर आपसे पूचा जाएगा तो साहत देवता की रचना कार कौन है माखल लाल चत्रुवेदी और मैंने तो नहीं अबूलना नहीं है धायत देवता सहहेडा देवता मांखण खवाना है को याद रखते हैं कि रुछना है और गुनाहों का देवता धरमबीर भारती भुनाहों का देउता धरम बीर भारती समाई देउता नरेस मेहता साहित देउता माखला चोत्रवेदी इनको आपको बहुत अच्छी से पढ़ना है पकड़ बनाना है इन चीजों में ठीक है अंगला कोश्चन आते हैं दोस्तों यहां पर कलम का मजदूर की रचनाकार कौन है कलम का दूर की रचनाकार कौन है उत्तर आपको बताना है अमरत राय हैं या फिर मदन गोपाल है अग्गे हैं या फिर निराला है अच्छा कॉस्चन है सभी लोग लाइक जरू कर देना और जिन भी साथियों को सेल्प स्टड़ी किलासे इस एप में दोस्तों एडवीसन लेना है आपके लिए बहुत फायदा होगा अभी तक जो छूटी किलासे दो चूटी किलास भी होंगी तो वो भी रिकॉर्डेड आपको मिल जाएंगी है ना तो जिन भी साथियों को कोर्स में एडवीसन लेना है वो आराम से सेल्प स्टड़ी किलासे इस एप डाउनलोड करें और मैंने आपको कई बार रहात करवाया कि मा से मजदूर और मा से मदन गुपाल है ना मा से मजदूर और मा से मदन गुपाल और अगर अगर आप आप से पूछा जाता कलम का सिपाही कलम का सिपाही की रिचनाकार कौन है तो कलम का सिपाही में आपका अमरत राय हो जाता कलम का मजदूर ए मदन गुपाल की है कैसे अंतर इसमें समझें मैंने कहा था कि अगर मजदूर आए तो मा से मजदूर और मा से मदन गुपाल ठीक है और सिपाही में आप अमरत राए पड़ लेना बोले सिपाही अमरत पीते हैं सिपाही की जीवनिया मानी जाती है दोस्तों कि प्रेम चंदी की जीवनिया मानी जाती है इनको अपन को याद करना है मेरी जीवन यात्रा आत्म कथा किसकी मानी जाती है यहां भी बहुत सारे लोगों को डाउट से पुलिसर कैसा डाउट से मेरी जीवन यात्रा आत्म कथा किसकी है र मेरी जीबन आत्रा आत्म कथा किसकी है मेरी जीबन आत्रा आत्म कथा के लेखा कौन है और आपका बिलकुल सही यहां पर उत्तर हो जाएगा यह दोनों जो महानु भाव हैं यहां पर देखो तो इन्होंने अपनी अपनी आत्म कथा लिखी है दोस्तों इसी नाम से यानि कि आ आपके उत्तर A और B दोनों हो जाएगा राहूल सांकृत्याईन भी है और जनकी देवी बजाज की दोस्तों इनकी बी आत्म कता है मेरी जीबन यात्रा तो आप कन्फ्यूज नहीं होना कभी कभी आपसे पूछा जाए कि मेरी जीबन यात्रा आत्म कता किसकी है अगर option में रा को याद करना है एसे ही आप लोग पढ़ती रहें दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें जितने भी हमारे साती हैं बहुत अच्छा लगा होगा है आपको कि आ swept time video को लाइक और सेयर करती रहें जिन भी सात्यों को दोस्तों सेप Si सेस अगर आपने एप डाउनलोड नहीं किया है तो एप को आप डाउनलोड कर लें और दोस्तों बहाँ पर 2020 टेस्टीरिज होती है सब्ताह में दो बार होती है रभी बार और गुरुबार को होती है तो इस टेस्टीरिज में आप भाग ले याट रसकते हैं निचोन क किला से जिनका दस दिन की अंदर कोई एक्जामन है तो वो इसमें दोस्तो सल ले सकते हैं का मात्र 1199 में आप कर सकते हैं ठीक है ।bak मिरे नम Dare 건 में चल रहा है उसको याद कर लेना और दोस्तो उस पर आप बोडस आप करके हमसे Бात कर सकते हैं है ना और दोस्तों ये चतुर्थ बैच भी स्टार्ड हो रहा है इनको भी आपको याद रखना तो जिन भी सात्यों को एड़ बीसल लेना है ठीक है कुमारी हैमा जी बबीता बीनु जी दारसु पूनम हरियों जी शीमा जी रीना जी आल इन वन जी अर्स दीप जी ब बहुत बढ़िया गीतिका जी विजय लक्षमी प्रमोद पांडे सीमा जी अभय यादव जी धन्नबास सातियों लगे रहें वीडियो को लाइक करते रहें और बिद्या जी मनीसा गिल जी सौनू जी रीता कांत जी प्रीती पाल जी मीनू जी हैना कुलदीप जोती जैन जी जी रजनी जी मधू जी बहुत बढ़िया प्रमिला मीना जी अन्या जी डॉली सेट जी और बिलको लबली ठाकोरदार सू शरमा जी जितने भी हमारे सातियों को लाइक अपने मित्रों तक सेयर जरू करें बेसाली कूलदीप जी तरन जी हैना सिवानसी आरादना जी प्रद सबी साती जुड़े रहें लाइक करते रहें सेल्प स्टडी के लासे से अपको जरूर डाउनलोड करने सातियों और आंगे जरूर बढ़ते रहें ठीक है तो जितने भी हमारे साती हैं उनको आंगे जरूर बढ़ना हैं लाइक करना हैं सेयर करते रहना हैं और अध्यन तो प्रोकना नीच चाहिए अध्यन तो आपको करना ही है और सेलफ स्टडी के लासे से आपको जरू डाउनलोड कर लेना ठीक है सभी सातियों को धन्वाद एक्जाम आपके निकट है हर एक्जाम आपके आने वाले हैं ठीक है तो सभी साती इसी प्रकार से जुड़े रहें दोस् तो जय हैं